बिग बॉस की घर में रिश्टो का हुआ पंचनामा अजास बने पापा तो जान बने घर जमाई दरसल बूट बिग बॉस के नए एपिसोड जिसके हूस्ट करनवाही और महमान बनी थी बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट और टीवी आक्ट्रस कामया पंजाबी बिग बॉस की घर में होने वाली हलचल के हर पहलू पर ये दोनों ही बात कते हुए आएन नजर इस दोरान टू में खेल का आयोजन भी किया गया इसका नाम था फैमिली ट्री यानि की बिग बॉस की घर में मौजूदा सदस्यों के बीच रिष्टों का पंचनामा इस गेम में एक जाड पर रिष्टों के नाम लिखे हुए थे रिष्टों के हिसाब से घर में कौन सा सद किस भुमिका में फेट बैठता है उसका जवाब कामया पंजाबी को देना था करनवाहि का पहला सवाल था कि घर में दाधा याने की गुंड़ा कौन था कामया पंजाबी ने जवाब दिया कि जिस तरह से घर में आते ही Captain सीख पाने के बाद कविता कौशिक ने जो दिखाया था वो बिल्कुल दादा वाला ही था। कि एक दिन में अगर घर के सबी सदस्यों को सिर्फ साथ आइटम भी मिलने हैं तो वो साथों के लिए जो जिद करता है वो घर की बेकी ही हो सकती है। पवित्रा का नाम लिया क्योंकि वो कई बार लोगों की बाते करती हुई नजर आती हैं और खुट को घर में दादा कहती हैं लेकिन अभी तक उनका वो रूप नजर नहीं आया है। अगला सवाल करन का था कि घर में फूप जी कौन है जो बिनाबाद के मूफ लाए हुए नजर आते हैं। इसके जबाब में कामया पंजाबी ने निशानत का नाम लिया और उन्होंने वजह बताए कि घर में बिनाबाद के मूफ लाए हुए वो नजर आते हैं लेकिन जहां बाते बोलनी चाहिए वो चुपो जाते हैं और जहां उनको नहीं बोलना चाहिए वो फूट पड़ते है वही करन कामया से आखरी सवाल करता है घर का जमाई कौन है तो कामया पंजाबी ने बड़े ही दिल्चस्प अंदाज में बताया कि नाम जान कुमार सानु का है तो यहां आने के बाद वो अपनी सिंगिंग भी भूल गये हैं और बिग बॉस के घर में जो गेम चल रहा है त कुई इस तरह से करनवा ही बिग बॉस की घर में मौझूद सदस्यों के बीच रिष्टों का पंचनामा करते हैं वेल आपको हमारी ये खबर कितनी पसंद आई आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं टेलिविजिन की लेटिस्ट अपडेट्स और शेटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें